नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल इस्ट्रीडी विद्राज में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्पूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को प्रीबियस एर 2016 का सेट फस्ट हल करवाने वाला हूँ तो इसके लिए मेरे वीडियो को इंट तक देखिए और यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करें तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं देखिए ज्यादा देर ना करते हो तुरंत जो है kokushion शुरू करते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है इसमें काफी ज्यादा Nacht कुश्चन रहते हैं तो वीडियो लंबा हो जाता है इसलिए आप लोग थोड़ा फास्ट काम करना और देखिए मैं पहले ही आप लोगों को बताए दे रहा हूं कि जो ये कुश्चन है आप लोग सिर्फ ध्यान पूरवक सुनिये और जो है मैं बाद में आप लोगों को टेलिग्राम पर इसका ज सवाल कैसे लगेंगे बाकी आप लोगों को कुछ नोट नहीं करना है मैं जो है पीडियाप इसका जब संट कर दूँगा तो वहां से आप लोग पीडियाप डाउनलोड करके फिर बाद में आप सवाल नोट कर सकते हैं देखिए यहां पर मेरा होट्सेप नंबर भी दिया ह पहला कि संख्याओं 10, 65, 91 का लगुतम समाव परते हैं यह पहला कुछचन है और जानते ही हो आप लोग जो है पहले जो है कुछचन एक सुरुवात होता है बहु विकल्पी एक कुछचन से यहां पर लिखा भी है देखिए वस तुनिष्ट प्रस्न तो यह बहु विकल्प तो अपने आप छाठी लोगे और आपको परिच्छा में कैसे करना है यह यहां पर जान लीजे देखिए आपको यहां पर जैसे हम लिखे हैं ऐसे ही जो है कुछचन को पूरा उतारना है जो बहु विकल्पी है कुछचन है उसमें जो है कुछचन को उतारना अनिवार रहत उसके बाद फिर यहां जो आपसन सही हो वो आपसन नंबर डालिए और उसके बाद फिर उसका आपसन जो है लिख करके और उस पर सही का निसान लगा दीजिए यहनि कि चारों आपसन लिखने की जरूरत नहीं है लेकिन यह कुश्चन लिखना अनिवार है यह नहीं कि सिर्फ आप आप सन लिख करके और उस पर टिक मार दिये तो जो है ये गड़बड माना जाता है तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों को कुश्चन जरूर उतारना है यनि कि जो वस्तनिष्ट प्रस्ण होते हैं उनमें आप लोगों को कुश्चन जरूर उतारना है और उसके बाद फि जो है कुश्चन में दिखाने की जरूरत नहीं है, तो साइड में जहां पर भी आप रफ कर रहे हों, तो वहां पर आप रफ करके उसके बाद फिर यहां पर जो है, जो उसका सही एंसर है, वो लिख दीजिए, बस तो यहां पर देखिए, जो है हम आप लोगों को यह कुश्चन हल करके बता रहे हैं, साथ, पैंसर्थ हों, एक्यान नवे का लगुतम समाव अपर ते हैं, यनि कि लाशा हमको निकालना है, तो लाशा आप सभी लोग सीखी चुके हो, देखिए, कैसे निकलता है, मैं यहां पर आप लोगों को बताया दे रहा हूँ, देखिए, सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर दस, पैंसर्थ, और एक्यान नवे, उपर लिलेंगे, और उसके बाद पिर देखिएंगे, इन संख्याओं में सबसे छोटी संख्या से कौण से संख्या कट रही है, वहां से हम काटना सुरुआत करते हैं, यहां पर देखिए, दस जो है, वो दो से कट जाएगा, तो यहां पर दो से दस को काटेंगे, तो देखिए दो पंचे दस हो जाएगा बाकी संख्या जो है दो से नहीं कटेंगी तो उनको हम ऐसे ही उतार लेंगे फिर यहाँ पर देखिए अगर इन में से सबसे छोटी संख्या से कौन से संख्या कटेंगी तो यहाँ पर देखिए तीन से अब कोई संख्या नहीं कट रह और एक्यान नवे देखिए नहीं कटेगा तो इसको ऐसे हुतार लेंगे फिर यहां पर देखिए अब जो है ये देखिए किस से कट रहा तेरा तेरा तो किसी से नहीं कट रहा लेकिन एक्यान नवे देखिए साथ से कट जाएगा तो इसलिए यहां पर जो है साथ से काटेंग तो यहाँ एक हो जाएगा, यहाँ पर 13 ही उतार लेंगे, और यहाँ पर देखे, 7 एकम 7 हो जाएगा, और यहाँ पर 2 बचेगा, तो 7 रिक 21 हो जाएगा, अब यहाँ पर देखे, 13 और 13 हा रहा, तो यहाँ पर देखे, 13 ही ले लेंगे, यहनिकि 13 से दोनों 13 कट जाएगे, तो लासा जो है वो निकाल लेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखेंगे लासा बराबर अब देखिए यह जो गुड़न खंड है यही गुड़न खंड यहाँ पर गुड़े के रूप में लिख लेंगे दो गुड़े पांच गुड़े साथ गुड़े तेरह और इनका हम क्या करे तो यहां पर देखिए इनका गुड़ा करेंगे तो कितना आएगा देखिए पांदूनी 10 और 10 सते 70 हो जाएगा देखिए यहां पर पांदूनी 10 हो जाएगा और 10 सते 70 हो जाएगा और फिर 13 का 7 से गुड़ा करोगे तो 13 सते 90 हो जाएगा और देखिए यहां पर 1 0 था तो 1 0 बढ़ा लिए यनि कि 910 जो है इसका लासा हो जाएगा तो यही हमारा जो है answer हो जाएगा तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से इस टाइब के question किये जा सकते हैं आप देखते हैं next question तो देखिए next question है दो आ समान परिमे संख्याओं के बीच परिमे संख्याओं होती है यह बहुत important question है बार बार परिच्छाओं में पूछा गया है और जो है फिर आ सकता है यह तो यह मान के चलिए कि यह बहुत important question है तो इसको आप लोग कताई गलत न करना इसको एकदम रट लेजिए कि दो आसमान पर में संख्याओं के बीच पर में संख्याओं होती है तो देखे दो आसमान पर में संख्याओं के बीच पर में संख्याओं अनंत होती है तो यहाँ पर इसका जो answer है वो क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा अनंत तो यहां पर देखिए अनंत लिख लीजिए और जो है यहां पर भी देखिए अंसर डाल दीजिए तो इस प्रकार से देखिए जो है यह भी साल्व हो जाएगा और हो सकता है अभी आप लोगों को यह ना बताया गया हो कि दो आसमान पर्मे संख्यों के बीच परमे संख्याएं अनन्त कैसे होती हैं तो किसी दिन मैं आप लोगों को किसी वीडियो में बता दूँगा कि कैसे हम दो परमे संख्याओं के बीच की संख्याएं निकालें क्योंकि अभी हमने ये नहीं बताया है हो सकता है आप लोग confused हो इसमें तो यहाँ पर मैं आप लोगों को किसी वीडियो में बता दूँगा, तो आप लोग परिशान बिलकुल नहों, और फिर अब next question देखते हैं, तो देखिए next question है, देखिए 3 प्लस 2 गुड़े 7 का मान होगा, तो देखिए ऐसे तो आप अगर इस तरीके से करोगे तो 3, 2, 5 और 5 सते 35 का मान हो जाएगा, लेकिन देखिए हमको यहाँ पर इस तरीके से मान नहीं निकालना है, हमको करना क्या है, हमको यहाँ पर देखिए इसका जो योग का, योग पर गुड़ा का बितरन नियम यहाँ पर दिखाना है कि योग पर गुड़ा का बितरन नियम कैसे होता, त साथ का इस से गुड़ा हो जाएगा तो तीन गुड़े साथ और प्लस क्या हो जाएगा देखें तीन गुड़े साथ और प्लस हो जाएगा देखें बीच में प्लस है तो प्लस लगाएंगे और फिर दो गुड़े साथ हो जाएगा तो यही हमारा आपसन जो है वो सही हो फिर देखें, next question है, x-7 और x-9 का गुड़न फल है, तो देखें, ये भी बहुत ही आसान question है, इसको देखें कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखें, सबसे पहले इनको गुड़े के रूप में लिख लेते हैं, x-7 और x-9, इस तरीके से लिख लेंगे, फिर इनका क्या करेंग इनका गुड़ा करेंगे, तो देखें, इनका गुड़ा करेंगे, तो यहाँ पर देखें, x का x से गुड़ा करेंगे, तो x square हो जाएगा, फिर देखें, x का 9 से गुड़ा करेंगे, तो plus का 9 x हो जाएगा, फिर देखें, 7 का गुड़ा x से करेंगे, तो minus का 7 x हो जाएगा क्योंकि plus minus का गुड़ा minus होता है तो यहाँ पर minus का 7x हो जाएगा फिर देखे, 9 सते 63 हो जाएगा और जो है plus और minus का गुड़ा minus होता है इसलिए minus का 360 हो जाएगा अब यहाँ पर देखे, यह अभी जुड़ घट रहे हैं इसलिए एक बार यहाँ पर बराबर कचिन लगा करके और एक step और हल कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए x square हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए 9x में से 7x जो है वो घटेगा तो कितना हो जाएगा प्लस का 2x हो जाएगा तो इस प्रकार से ये question भी हल हो जाएगा आप देखते हैं next question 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 number 5 तो देखे question number 5 है एक तिरभुज का छेतफल 48 cm है यदि उसकी उचाई 8 cm हो तो तिरभुज का आधार होगा यहाँ पर तिरभुज का आधार हमको ग्याद करना है और तिरभुज का छेतफल दिया हुआ है तो यहाँ पर हम direct तिरभुज के छेतफल का फार्मूला लगाएंगे तो देखे तिरभुज के छेतफल का फार्मूला क्या होता है तिरभुज का छेतफल बराबर तिरभुज का छेतफल यहाँ पर लिख लिए तिरभुज का छेतफल बराबर तो देखे तिरभुज का छेतफ यह होता है फार्मोला और फिर यहां से देखिए यहां पर देखिए एक बटे दो होता है तीन नहीं होता है लिख लिजे एक बटे दो यहां पर एक बटे दो गुड़े आधार गुड़े उचाई होता है अब यहां पर देखिए एक बटे दो लिखेंगे और फिर आधार दे यहां पर 48 लिख लेंगे अब देखिए आधार को एक तरफ रखेंगे बाकी संख्यों को एक तरफ कर लेंगे यहां पर मान लिजे कि आधार को जो है हम इधार ही रख रहे हैं और इन संख्यों को इधार भेज रहे हैं तो यहां पर देखिए 48 इधार है अकेला और इसके साथ में जब यह आएगा यानि कि यह पच्छांतर हो करके जाएगा तो यहाँ पर देखें यह गुड़े के रूप में है तो यहाँ पर जाएगा तो बटे के रूप में हो जाएगा और यह देखें यह बटे के रूप में है तो यह जाएगा उधर तो गुड़े के रूप में हो जाएगा यानि कि गुड़े 2 हो जाएगा उसके बाद फिर देखिए अब क्या करेंगे आधार बराबर लिखेंगे और यहाँ पर देखिए 8 छंग 48 हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए यह जो है 48 कड़ गया यानि कि यहाँ पर 6 आ गया तो 6 का 2 से गुड़ा करेंगे तो 6 दुनना 12 हो जाएगा यहीं कि आधार हमारा 12 आ जाएगा और देखिए आधार ही हमको निकालना था तो यहाँ पर आधार आ जुका है 12 और देखिए सेंटीमीटर में दिया हुआ था तो यहाँ पर सेंटीमीटर इस तरीके से लिख सकते हैं तो यहीं हमारा एंसर हो जाएगा अब देखते हैं next question, फिर देखिए next question है, question number six, तो देखिए यहाँ पर six number से question जो है वो आतिलगुत्रिये प्रस्ण है, जो कि यहाँ पर उपर देखिए लिखा हुआ है, आतिलगुत्रिये question है यह, और बहुविकल्पिये question सिर्फ 5 दिये जाते हैं, जो कि मैं हल करवा चुका ह तो यहाँ पर आप लोग अतिलागुत्रिय कुश्चन देखिए देखिए जो DLA का प्रस्णपत रहता है मैत का बहुत कठिन नहीं होता है आसान कुश्चन होते हैं तो आप लोगों को बहुत परेसान होने की जरूरण नहीं है लेकिन आप लोग ध्यान पूरवाक सिर्फ आयताकार मैदान का छेत्रफल 0.5 हेक्टियर है यदि एक मैदान की एक भुजा 125 मीटर हो तो दूसरी भुजा ग्याद कीजिए देखिए यहाँ पर आयताकार मैदान का छेत्रफल दिया हुआ है और ये दिया हुआ है हेक्टियर में और हमको भुजा निकालने है मीटर में तो सबसे पहले हम इनकी इकाई चेंज करेंगे, यनि कि एक में कर लेंगे, यनि कि जो ये हेक्टियर में दिया हुआ है, इसको भी हमको मीटर में चेंज करना है, तो यहाँ पर देखिए, जो है सबसे पहले हम पैमाना लिख लेंगे, देखिए, एक हेक्टियर बराबर क्या ह पॉइंट आप लोगों को याद रखना है और इसी से पूरा सवाल जो है साल्व हो जाएगा तो देखे एक हेक्टियर बरावर कितना होता है दस हजार वर्ग मीटर होता है अब क्या करेंगे अब यहां पर समझ लिजे कि हमको जो है आयताकार मैदान का छेतफल वर्ग मीटर म निकाल लेंगे तो 0.5 हेक्टियर बरावर क्या हो जाएगा तो देखे यहां पर यहां पर यह एक हेक्टियर है और 0.5 हेक्टियर का मतलब क्या हो जाएगा आधा हेक्टियर तो आधा हेक्टियर यहां पर मैं डारेक्ट लिख रहा हूँ इसके आधा हो जाएगा यानि कि य एक हेक्टियर में 10,000 वर्ग मीटर हैं तो 0.5 हेक्टियर में कितने हो जाएंगे 5,000 वर्ग मीटर हो जाएंगे अब हमको क्या करना है अब हमको जो है मैदान की एक भुजा दी हुई है दूसरी भुजा निकालनी है तो यहां पर सीधे से हम फार्मूला लगा देंगे आयताका मैदान का छेत्फल बराबर तो देखे आयताकार मैदान का छेत्फल बराबर क्या हो जाएगा लंबाई गुड़े चोड़ाई क्योंकि आयत का छेत्फल होता है लंबाई गुड़े चोड़ाई तो यहां पर लंबाई गुड़े चोड़ाई हो जाएगा अब आयताकार 5000 लिख लेंगे और लंबाई देखे कितनी दी हुई है यानि कि एक भुजा यहाँ पर दी हुई है यह जरूरी नहीं कि यह लंबाई है कि चोड़ाई है यानि कि इसको एक भुजा हम नहीं मान सकते हैं कि यह लंबाई ही है जब हमारी दूसरी भुजा आ जाएगी, तभी हम decide कर सकते हैं, कि यह लंबाई है कि चौड़ाई है, लेकिन यहाँ पर एक जगे पर हम चाहे लंबाई की जगे पर 125 लिख दें, और चाहे चौड़ाई की जगे पर 125 लिख दें, कोई problem नहीं है, तो यहाँ पर देखिए हम 125 को इधर भेज देंगे तो देखे चोड़ाई को इधर ही रखेंगे 125 को इधर भेजेंगे तो ये 5000 के साथ में क्या करेगा भाग करेगा क्योंकि यहाँ पर देखिए 125 इसके साथ में चोड़ाई के साथ में गुड़ा कर रहा तो इधर जाएगा तो भाग करेगा तो यहाँ पर 5000 बटे कितना हो जाएगा 125 हो जाएगा अब यहाँ से देखिए हम क्या करेंगे यहाँ से भाग करेंगे तो देखिए भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर 125 चोको देखिए कितना हो जाएगा 500 125 चोको कितना हो जाएगा 500 यानि कि 100 देखिए यहां पर है और 100 चोको 400 हो जाएगा और 25 चोको 100 होता है तो 125 चोको कितना हो जाएगा 500 हो जाएगा तो यहां पर इसको डारेक्ट काट सकते हैं यहां पर 4 हो जाएगा और 1 0 है तो 1 0 लग जाएगा तो इस प्रकार से चोड़ाई कितनी हो जाएगी 40 हो जाएगी और जो है मीटर में दिया हुआ है इसलिए जो है यहाँ पर कितना हो जाएगा 40 मीटर हो जाएगा यहीं कि चोड़ाई जो है आयताकार मैदान की निकलाएगी 40 मीटर और यही हमारा जो है एंसर हो जाएगा तो इस प्रकार से यहाँ पर सिर्फ hectare दे देने की वज़े से काफी student confused हो जाते हैं और ये पैमाना ना पता होने की वज़े से उनका question ये छूड़ जाता है तो यहां से आप लोग clear कर लीजिए और ये question important question है आभी सकता है तो इसलिए इसको आप लोग जरूर clear कर लेना और यहां से पैमाना याद कर लीजिए और इस type से question आसानी से लग सकता है अब देखते है next question तो देखे next question है समी करण x बटे देखे समी करण x बटे 3 प्लस x बटे 2 बराबर 10 को हल कीजिए तो देखे question कैसे हल होगा तो देखे इसको सबसे पहले हम नीचे उतार लेंगे तो यहां पर हो जाएगा x बटे 3 और प्लस x बटे 2 बराबर 10 इसको हमको क्या करना है हल करना है हल करने के मतलब हमको x की value निकालना है तो यहां से सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां से LCM ले लेंगे तो देखे 3 और 2 को 3 और 2 का LCM कितना हो जाएगा तो 3 और 2 का LCM हो जाएगा 6 तो यहाँ पर LCM 6 हो जाएगा और फिर जब यहाँ पर 6 हो गया यहीं कि 3 में किस से गुड़ा किये तो 6 हुआ तो यहाँ पर 3 में 2 से गुड़ा किये तो 6 हुआ तो 2 से गुड़ा ओपर भी हो जाएगा तो 2X हो जा अब यहाँ पर बराबर में 10 है तो बराबर में 10 लिख लेंगे अब यहाँ पर देखें 3X में 2X जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा 5X हो जाएगा और बटे में 6 है तो बटे में 6 लिख लेंगे और बराबर हो जाएगा 10 अब देखिए यहाँ पर 5X को इधर ही और 6 को उधर 55 कर देंगे यहां पर side में आप लोग देख लिजेए जगा नीचे थोड़ा कम है तो यहां पर देखे साइड में देख लेते हैं तो यहां पर देखे 5 X बटे 6 है और बराबर 10 है तो यहां पर देखे 5 X को इधर ही रखेंगे और जो है 6 को उधर भेढ़े X है और जो है X के साथ में 5 गुड़ा कर रहा इधर जाएगा तो भाग करेगा तो यहाँ पर 10 गुड़े 6 बटे कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा अब 5 से 10 को काट देंगे 5 दुनन 10 हो जाएगा अब X बराबर कितना हो जाएगा 6 का 2 से गुड़ा हो जाएगा तो छेदुना 12 हो जाएगा अब देखिए हमको क्या निकालना था X की value निकालना था तो X की value हमारी आ जाएगी X वराबर 12 और यही हमारा जो है क्या हो जाएगा answer हो जाएगा अब देखते हैं next question तो देखिए next question है चित्र में तिर्भूज ABC और तिर्भूज PQR दो समरूप तिर्भूज है यदि BC बराबर 2 cm AB बराबर 3 cm और QR बराबर 3 cm हो तो भूजा PQ की map gap कीजिए तो देखिए यहाँ पर कहा गया है कि दोनों तिर्भूज जो है यहनिकि तिर्भूज ABC और तिर्भूज PQR दोनों समरूप तिर्भूज है तो समरूप तिर्भूज के लिए एक condition होती है या तो कह लिजे कि एक सर्थ होती है कि समरूप तिर्भूज की जो संगत भुजाएं होती है के संगत भुजा यह होगी यह आप लोगों को ध्यान रखना है तो यहां पर देखिए जो संगत भुजाएं होती हैं वो समानपाती होती हैं तो यहां पर हम तिर्भुज ABC और तिर्भुज PQR में क्या करेंगे जो है यह अमर्णिशन लगा देंगे यह तो यहां पर जो है उपर लेंगेज में चाहें तो थोड़ा सा लिख भी सकते हैं समरूप तिर्भुज की संगत भुजाएं संगत भुजाएं एक दूसरे के समानुपाती होती है समरूप तिर्बुज की संगत भुजाएं एक दूसरे के एक दूसरे के समानुपाती होती है समानुपाती होती है देखे यहाँ पर समानुपाती हो जाएंगी तो यहाँ पर हम देखें क्या लिखेंगे देखें बी सी यहाँ पर बी सी भुजा जो यह है बी सी बटे क्यू आर कर देए देखें संगत भुजाएं क्या हो जाएंगी बी सी बटे क्यू आर क्यू आर देखें यहाँ पर हमको पी क्यू निकालना है तो हमको यह ध्यान रखना है कि PQ को जरूर इसमें सामिल करना है तब ही जो है हमारी भुजाएं आ सकती हैं और यह ध्यान रखना है कि जिन भुजाओं की माप दी हुई है उनको जरूर सामिल करना है तो यहाँ पर देखें यह दोनों भुजाएं दी हुई है तो इनको हम जर PQ हो जाएगा AB अपान क्या हो जाएगा PQ हो जाएगा और उसके बाद पर देखिए अब इनका हम मान रख देंगे तो देखिए इनका जब मान रखेंगे यहाँ पर BC बराबर 2 cm और QR बराबर कितना है 3 cm और फिर बराबर AB बराबर कितना दिया हुआ AB बराबर दिया हुआ 3 cm और जो है PQ हमारा दिया नहीं तो PQ की जगे पर PQ ही रहने देंगे, आप देखिए क्या करेंगे आप यहाँ पर इसका जो है cross multiply कर लेंगे तो जब cross multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 PQ बराबर हो जाएगा 3 तरिक का 9 और फिर PQ बराबर हो जाएगा 9 बटे 2 क्योंकि यहाँ पर 2 गुड़ा कर रहा इधर जाएगा तो भाग करेगा तो PQ बटे 2 हो जाएगा और फिर यहाँ पर PQ बराबर यहाँ पर देखिए 9 का आधा करोगे तो कितना हो जाएगा 4.5 लिख लेंगे अब देखे सेंटी मीटर में भुजाएदी हुई थी तो यहाँ पर सेंटी मीटर लिख सकते हैं और यही हमारा क्या हो जाएगा आइंसर हो जाएगा यहनि कि हमको PQ गयाद करना था और PQ यहाँ पर हमारा पता चल जाएगा अब देखते हैं next question तो देखे अब next question देखते हैं question number 9 टैली चिन लगाकर निम्नांकित संख्यों की बारंबारता सांडी बनाईए देखे आज थोड़ा fast मैं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि वीडियो जाता लंबा हो जाता है मैं पहले ही बता चुका हूँ तो इसलिए आप लोग लगातार ध्यान देते रहना यनि कि चैट वेट थोड़ा कम करना क्योंकि थोड़ा fast पढ़ा रहे हैं तो ध्यान देने की जरूरत है अनिता आप लोगों की समझ में नहीं आएगा तो यहाँ पर देखे टैली चिन लगाकर निम्नांकित संख्याओं की बारम बारता साड़ी बनाईए तो यहाँ पर देखे यह आंकड़े दिये हुए हैं और यह आव्यवस्थित आंकड़े कहे जाते हैं क्योंकि ऐसे ही आव्यवस्थित रूप में दे दिये जाते हैं तो सबसे पहले इनको हम विवस्थित करेंगे यनिक इनको ये जो संख्याएं दी हुई हैं इने संख्याओं को हम आरोही करम में लिखेंगे तो यहाँ पर जो है क्या करेंगे सबसे पहले लिख लेंगे संख्याओं को आरोही करम में रखने पर संख्याओं को संख्याओं को आरोही करम में रखने पर आरोही को मतलब क्या होता है बढ़ते करम में आरोही करम में रखने पर आरोही करम में रखने पर तो देखें इनको जब आरोही करम में रखेंगे तो यहां पर देखें सबसे छोटी संख्या क्या है बारा है तो बारा को सबसे पहले लिखेंगे और उसके बाद पर देखें यह एक बारा हो गया और एक यहाँ पर यह बारा है यानि कि दो बार है तो इसको दो बार लिख लेंगे उसके बाद फिर तेरह देखिए कहीं पर है यहां पर देखिए 13 है तो 13 लिख लेंगे उसके बाद यहां के लाओ देखिए यहां भी 13 है तो इसको भी लिख लेंगे तो 13 भी जो है दो बार है तो इसको दो बार लिख लेंगे उसके बाद देखे 14 यहाँ पर देखे एक बार है इसको एक बार लिख लेंगे और उसके बार देखे और कहीं पर 14 जो है वो नहीं है अब यह 15 को देखेंगे तो यहाँ पर 15 यह एक बार हो गया और उसके बार पर देखे यह एक बार हो गया और फिर यह एक बार हो गया और य चोला यह हो गया एक बार फिर दो और तीन, तीन बार है, तो सोला को जो है तीन बार लिख लेंगे, और सोला के बाद अब कोई संख्याएं नहीं हैं, तो यहां पर देखें कोल मिला करके, 10 और 20 के बीच में ही संख्या हैं तो इनको क्या करेंगे 2 वर्ग अंतराल में बाट लेंगे यनि कि यहाँ पर जो है 10 और 15 के बीच में कर लेंगे संख्या हैं पहले वर्ग अंतराल में और दूसरे वर्ग अंतराल में क्या कर लेंगे पंदरह और 20 के बीच की संख्या हैं तो देखे यहाँ पर 10 और 15 के बीच की संख्या हैं क्या होगी देखे इसी वर्ग अंतराल में 15 वाली संख्या भी सामिल कर लेंगे तो यहाँ पर देखे बारम बारता में क्या लिखा जाता है कि 10 और 15 के बीच में कितनी संख्याएं आ रही है और कितनी बार आ रही ये लिखा जाता है तो यहाँ पर देखे 10 और 15 के बीच में कितनी संख्याएं आ रही है और कितनी बार आ रही ये भी साथ में कौंट करना है तो यहाँ पर देखे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 देखे 9 संख्या आ रहे हैं क्योंकि 15 को भी इसमें सामिल करना है तो यहाँ पर देखे संख्या हैं तो यहाँ पर देखे 3 ही आ रहे हैं 1, 2, 3, 4 संख्या आ रहे हैं लेकिन जो है जितनी बार आ रहे हैं वो यहाँ पर लिखना है तो यह आ रहे हैं 9 बार तो यहाँ पर 9 लिख लेंगे 12 बारता में, उसके बाद 15 और 20 के बीच में, तो देखे 15 और 20 के बीच में सिर्फ 16 आ रहा है, यहनि कि 15 तो इसी में सामिल हो गया, तो सिर्फ इसमें 16 आ रहा है, लेकिन कितनी बार आ रहा है, 3 बार, तो यहाँ पर 12 बारता में 3 लिख लेंगे, अब बात करते हैं टैली चिन की तो देखें टैली चिन कैसे बनाते हैं तो यहाँ पर देखें बारम बारता नव है यहनि कि नव को हमको टैली चिन में परदर्शित करना है तो यहाँ पर देखें हम जो है यहाँ पर एक को कैसे लिखते हैं अगर एक बारम बारता है तो एक को सिर्फ एक खड़ी रेखा से प्रदर्शित करते हैं दो को दो खड़ी रेखा से तीन को तीन खड़ी रेखा से चार को चार खड़ी रेखा से और जब पांच को दर्साना होता है तो चार खड़ी रेखा और एक पड़ी रेखा इस तरीके से खीच देते हैं तो ये हो गया 5 लेकिन यहाँ पर है 9 यनि कि अभी ये पूरा नहीं हुआ तो हम फिर क्या करेंगे अब 5 के बाद फिर ये 6 फिर एक खड़ी रेखा फिर 7 फिर एक खड़ी रेखा और फिर एक 8 ये भी खड़ी रेखा रहेगी और फिर एक 9 ये खड़ी रेखा रहेगी अब देखिए पांच ये रेखाएं हो गई और पांच चार नौ पूरा हो गया अगर यहाँ पर दस होता तो फिर एक पड़ी रेखा खींच देते यनि कि चार खड़ी रेखाएं खींचते हैं और अगर पांच वी की जरूरत हमको है तो वो जो है इस तरीके से इनको क्रास करके जो है पड़ी रेखा खींची जाती है अब यहाँ पर सिर्फ तीन का टैली चिन बनाना है तो यहाँ पर एक दो तीन यनि कि तीन खड़ी रेखा है इस तरीके से खींच देंगे तो यहो जाएगा टैली चिन तो इस परकार से यह कुस्चन भी बहुत ही आसानी से हो जाएगा तो देखें अब next question देखतें हैं तो देखें next question है सबसे छोटी पूर्ण संख्या लिखें सबसे छोटी पूर्ण संख्या लिखे तो देखे आप लोगों को जो है प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या पुडांक बहुत ही अच्छे से पढ़ाया गया है तो जो लोग अभी तक जो है ना जानते हों किलियर तो इस पर कई वीडियो हम बना चुके हैं तो आप लोग वहां से किलियर कर लिजिए कि जो है अभी कल के वीडियो में भी आप लोगों को यही प्राकृतिक और पूर्ण संख्या पर्मे संख्या पर्मे संख्या यही पढ़ाया गया है तो आप लोग वीडियो देख करके clear कर लिजे के पूर्ण संख्यां कहते किसे हैं तो देखें यहां पर एक बात में आप लोगों को बताए भी दे रहा हूँ कि पूर्ण संख्यां क्या होती है देखें प्राकृतिक संख्यां में जब 0 को सामिल कर लिया जाता है तो वह पूर्ण संख्यां कहलाती है, प्राकृतिक संख्यां में जब 0 को सामिल कर लिया जाता है, तो वह पूर्ण संख्यां कहलाती है, लेकिन उससे पहले बाप लोगों प्राकृतिक संख्यां जानना जरूरी है, तो देखिए ऐसे संख्यां जो गिनने में परियुक्त होती होती हैं वो पूर्ण संख्या होती हैं तो यहां पर अगर देखा जा तो सबसे चोटी पूर्ण संख्या क्या हो जाएगी जीरो तो यहां पर जीरो ही जो है हमारा answer हो जाएगा तो अब आगे देखते हैं next question तो देखिए next question है निम लिखित में शमीकरण तथा शर्व समीका छाट कर उत्तर पुस्तिका में लिखिए बहुत ही आसान question है लेकिन अगर आप लोग पढ़ोगे नहीं तब यही question आप लोगों के लिए कठिन भी हो जाएगा यहनी कि आप लोगों को सर्व समीका और समीकरण छाट करके लिखना है तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि सर्व समीका क्या होता है तो देखिए जो समीकरण होता है उसके दोनों पच बराबर नहीं होते हैं ये पॉइंट याद रखना समीकरण क्या होता है इसके दोनों पच बराबर नहीं होते हैं और जो सर्वसमीका होती है उसके दोनों पच बराबर होते हैं ये इतना आप लोगों को ध्यान रखना है तो यहाँ पर देखने में बराबर नहीं लग रहा हमको लेकिन यहां पर जो है गुड़े के रूप में दिया हुआ है तो इसको हम साल्व करके देखेंगे तो यहां पर देखेंगे इसका अंदर गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा 2x हो जाएगा और फिर 2 का 2 में गुड़ा करेंगे सारी 2 का 1 में गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखे इधर से जंख्या उतार लेंगे तो 2x प्लस 2 हो जाएगा अब यहाँ पर देखे Lhs बराबर क्या है Rhs दोनों बराबर हैं तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा सर्व समिका सर्व समिका तो इस परकार से इसको छाट सकते हैं और यहाँ पर देखिए LHS है और यहाँ पर यह इधर वाला RHS है यह दोनों देखिए बराबर नहीं है तो यहाँ पर LHS is not equal to RHS लिकर के और यहाँ पर नीचे लिक लेंगे यह क्या होगा यह होगा समिकरण यहनिकि LHS और RHS बराबर नहीं है इसका मतलब यह क्या हो जाएगा यह समिकरण हो जाएगा और यह हो जाएगी सर्व समिका तो इस परकार से छाट करके हम आसानी से लिख सकते हैं यह कुछ अगर साल्व करने के लिए दिया हो तो यह आप लोगों को ध्यान रखना है कि गुड़ा भाब करके जो है कहीं ऐसा तो नहीं कि LHS और RHS बराबर हो रहे हैं तो यह आप लोगों को भी से शुप से ध्यान देना है और बाकी आप लोगों को सिर्फ इतना देखना है कि LHS और RHS बराबर होने चाहिए और जब बराबर हो तो सर्व समीका होगी और बराबर अगर ना है तो क्या होगा समीकरण होगा यह ध्यान देखना है आप देखते हैं नेक्ट कुश्चन तो देखें नेक्ट कुश्चन है चित्र में रेखा AX कोण CAB और कोण BDC को सम्द्भाजित करती है उन तीन तत्यों को लिखिए जो यह सिद्ध करें की तिर्भुज ABD सर्वांगसम तिर्भुज ACD देखें यहाँ पर सर्वांगसम हमको सिद्ध करना है बहुत important कुश्चन है आप लोगों को पढ़ाया भी गया है तो पुना एक बार कुश्चन को पढ़ लेते हैं कि चित्र में रेखा AX तो देखें यह रेखा AX है चित्र में रेखा AX कोण CAB और कोण BDC CAB और कौन सी है BDC C यनि कि जो यह कोण है और जो यह कोण है इसको क्या करती है यह AX भूजा यह सब्धुभाजित करती यनि कि दो altern जो है भागों में बाटती है तो उन तीन तथियों को लिखना है जो यह सिद्ध करें कि तिरभुझ A B D सरवांगसम तिरभुझ ACD यानि कि इस तिर्भुज के सर्वांगसम तिर्भुज ये होगा ये हमको सिद्ध करना है तो सबसे पहले इसके लिए तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सर्वांगसमता की सरतें क्या होती है यहाँ पर सर्तें आप लोगों को सार्ड कट में बताये दे रहा हूं सर्तें तो देखे सर्वांग समता की सर्तें होती हैं पहले बात तो दो भुजा एक कोण बराबर होना चाहिए या तो दो कोण एक भुजा बराबर होनी चाहिए या तो तीनों भुजाएं बराबर होनी च चाहिए और यहां तो फिर जो है side angle side होना चाहिए और यहां तो फिर जो है sss यानि कि side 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 यानि कि तीनों भुजाएं या तो बराबर हो या तो एक कोण्ड दो भुजा बराबर हो और या तो दो तत्थ हैं जो जो है इसको सरवांगसं सिध्ध कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए हम पहली कंडीशन लिख रहे हैं आप लोग देख लीजे यहाँ पर पहली कंडीशन हो जाएगी जो यह रेखा है यहनि कि AD AD रेखा जो है यह जो है इन दोनों कोणों को कहा गया है कि भाजित कर रही है तो जाहिर सी बात यह कोण जो है इस कोण के बराबर होगा और यह कोण इस कोण के बराबर होगा और जो यह भुजा है यह भुजा देखिए इस तिर्भुच की भुजा है और इस तिर्भुच की भुजा है यहनि कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि AD भुजा जो है दोनों तिर्भुज के लिए क्या हो जाएगी बराबर हो जाएगी उसके बाद फिर दूसरी सर्थ क्या लिख सकते हैं दूसरी कंडिशन क्या लिख सकते हैं तो यहाँ पर देखें कोंड यह जो कोंड है इसके बराबर होगा तो यहाँ पर लिख सकते हैं कोंड CAB, देखे, C A D, यहाँ पर C A, देखे, C A D कौण, यहाँ पर देखे, C A D, यहनि कि जो यह कौण है, इसके बराबर कौण यह होगा, तो यहाँ पर बराबर कौण लिख लेंगे D A B, कौण D A B, और फिर देखे, तीसरी जो वो है condition वो क्या लिख लेंगे तो देखिये तीसरी condition है, कौण CDA, कौण CDA बराबर होगा कौण किसके, ADB के, अब देखिये यहाँ पर, जो है, دो भुजाएं बराबर, तीनों भुजाएं बराबर हो गए, यहाँ पर कौन सी condition लागू हो रही, यहाँ पर जो है यह एक भुजा सिर्क बराबर है और यह जो है दो कोंड बराबर हो रहे हैं तो यहाँ पर जो है यह वाली कंडिशन लागू हो रही है angle side angle यनिकी एक भुजा बराबर है और दो कोण बराबर हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि कोण कोण भुजा कोण यनिकी कोण भुजा कोण ये condition जो है यहाँ पर लागू हो रही है इसलिए तिर्भुज क्या होंगे यहाँ पर इस तरीके से लिख सकते हैं और यही हमारा क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा यही कह लिजे हमको सिद्ध करना था तो अब देखिए next question देखते हैं question number 13 यदि x minus 1 upon x बरावर 3 बटे 2 तो x square plus 1 upon x square का मान गयाद कीजे देखिए बहुत ही आसान question है और यही question जो है कल किसी student ने हमसे जो है whatsapp पर जो है पूंचा भी था तो हमने उसको हल करके भेज दिया था और यही question देख लिजे यहाँ पर paper में आ भी गया है तो बहुत ही आसान question है यहाँ पर इसको आप लोग समझ लिजे अब नाम तो नहीं याद है कि किसने पूंचा था लेकिन कल किसी ने whatsapp पर यह photo case करके send किया था तो हमने इसको हल करक उसका photo उसके पास भेजे थे तो यहाँ पर देखिए आप लोग समझ लिजे कि इसको कैसे करना है तो यहाँ पर सबसे पहले जो यह लिखा है इसको जो है उतार लेंगे नीचे x-1 upon x बराबर 3 बटे 2 और फिर नीचे लिख देंगे दोनों पच्छों का वर्ग करने पर दोनों पच्छों का वर्ग करने पर देखिए दोनों पच्छों का वर्ग कर देंगे तो यहाँ पर देखिए जब वर्ग करेंगे तो हो जाएगा x-1 upon x का whole square और बराबर हो जाएगा 3 बटे 2 का whole square तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा यहां से हो जाएगा a-b का whole square का formula खोल देंगे तो हो जाएगा x square plus 1 upon x square और फिर हो जाएगा देखे फिर यहां से क्या हो जाएगा यहां से हो जाएगा minus क्योंकि देखे a square plus b square minus 2a भी होता है minus हो जाएगा 2 into x और into 1 upon x और बराबर यहाँ पर हो जाएगा देखे तीन त्रिक्का नव और दो दुनना चार यहाँ पर देखे बटे में दो है तो दो दुनना चार हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखे एकस स्क्वाइर और प्लस वन अपान एकस स्क्वाइर हो जाएगा और यहां से देखे x x cancel हो जाएगा तो यहां से देखे क्या हो जाएगा 9 बटे 4 और देखे यहां पर minus का 2 बच्चा है उधर जाएगा तो plus का 2 हो जाएगा अब यहां पर देखे side में इसको देख लेते हैं तो यहाँ पर देखे, side में यही चीज़ें यहाँ पर उतार लेते हैं, तो यहाँ पर देखे, हो जाएगा x square, और जो है, यहाँ से देखे, इस तरीके से कर लिजी, तो यहाँ पर देखे, x square, और फिर जो है, plus 1 upon x square हो जाएगा, और फिर बराबर, यहाँ पर देखे, lcm ले लेंगे, तो LCM लेंगे, तो क्या हो जाएगा, 9 प्लस 8 हो जाएगा, और बटे में 4 हो जाएगा, अब यहां से देखिए, X square प्लस 1 अपान X square हो जाएगा, और बराबर यहां पर देखिए, 9 और 8 कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा और बटे में 4 हो जाएगा यानिकि 17 बटे 4 हमारा एंसर आ जाएगा तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से ये question हल हो जाएगा अब देखते हैं next question तो देखें next question क्या है देखें x-2y plus 3y-x-3x-2y को सरल कीजिए बहुत ही आसान question है तो देखें इसको सबसे पहले क्या करेंगे इसको सबसे पहले नीचे उतार लेंगे x-2y और फिर plus 3y-x और minus 3x-2y इस तरीके से इसको उतार लेंगे फिर बराबर लगाएंगे और यहाँ पर देखें आप क्या करेंगे bracket को हटा देंगे तो यहाँ पर देखें bracket को हटाएंगे तो यहाँ पर देखें क्या हो जाएगा x-2y फिर बीच में plus है plus लगाए और फिर 3y-x है इसको लिख लिए और इस minus की वज़े से इसके अंदर के चिन है change हो जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा minus का 3x और plus का 2y अब देखें यहाँ पर जो पद जूड़ घट रहे हों उनको जूड़ घटा लेजिए और जो है जो बचेगा वही क्या हो जाएगा हमारा answer हो जाएगा तो यहाँ पर देखें x plus का है और यहाँ पर x minus का है यह आपस में cancel हो जाएंगे फिर देखें यहाँ पर 2 y minus की है और यहाँ पर 2 y plus की है ते दोनों अपस में cancel हो जाएंगे आप देखें यह 3 y plus का है और यह 3 x है minus का तो इनको साथ में लिख लेंगे यहनि कि यह बच जाएंगे तो 3 y minus 3 x हो जाएगा, अब यहाँ पर देखिए, क्या करेंगे, चाहें तो हम 3 common ले सकते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा 3 common ले करके देखिए क्या बचेगा, y minus x बचेगा, अब देखिए हम क्या करेंगे, अभी यह y minus x हमको उल्टा लग रहा कि, उल्टा लिखा हुआ है, य यनि कि इसमें minus से क्या करना पड़ेगा, गुड़ा करना पड़ेगा, तो यहाँ पर देखिए, minus यहाँ पर हो जाएगा, यह कह लिजिए कि minus का जो है, क्या करेंगे, यहाँ पर minus common ले लेंगे, तो यहाँ पर minus का 3 हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए, x जो है, यह क्या ह मैंनस इक्स हो जाएगा और फिर यहाँ पर नहीं है यहाँ प्लस का यह क्या करेंगे मैनस कॉमन ले लेंगे यही हमारा Geno हो जाएगा आप देखेंगे आगे क्ऊस्चन देखते हैं तो देखिए next question है एक कमरे का फर्स 300 cm गुड़े 425 cm माप का है कमरे की फर्स पर वर्गाकार टाइल लगाने हैं एक ही नाप के कम से कम लगाए जाने वाले टाइलों की संख्या ग्याद कीजिए एक ही माप के टाइल लगवाने हैं और जो है कमरे की फर्स का छेत फल एक हिसाब से कह लिजी यहाँ पर दिया हुआ है कि एक कमरे का फार्स 300 cm गुड़े 425 cm है तो यहाँ पर अगर इसका इसका गुड़ा करेंगे तो क्या होगा फार्स का छेत फल ही निकाल आएगा तो यहाँ पर देखिए जो है वर्गा कार टाइल हमको लगवानी है तो सबसे पहले तो द पताना है कि कितने टाइल कुल टाइल कितने लगेंगे तो इसके लिए हमको जो है 300 odd 425 का जो है क्या करना अभ़एगा मासा निकालना पड़ेगा तो यहां पर हम देखिए लिख लेएंगे फार्स का च्शेत फल बराबर लगा फर्स का छेत फल बराबर तो देखे छेत फल क्या होगा चूंकि वर्गा का टाय जो है यह फर्स है फर्स कैसी है देखे यहाँ पर आयताकार है देखे क्योंकि जो है लंबाई और चोड़ाई अलग अलग दी हुई है तो यह हो जाएगी आयताकार और आयत का छेत फल संख्या निकालनी है जो इन दोनों को पूरी पूरी विभाजित कर देगी वही जो होगी वो क्या होगी टाइल की एक भुजा हो जाएगी क्योंकि जो है टाइल की जब हमको भुजा निकालना है तो हमको क्या करना पड़ेगा इन दोनों संख्याओं का जो है मासा निकालना प लगवाई जा सकती है और जो भुजा एक आएगी वो यहाँ पर कहा गया है कि फर्स पर वर्गा का टाइल लगाने है तो यनि कि वो जो एक भुजा आएगी वो वर्ग की भुजा होगी यनि कि वर्ग की क्या होती है चारों भुजाएं बराबर होती है और फिर उसी का हम क्या करेंगे छेतफल निकाल लेंगे और फिर इसके छेतफल से उसके छेतफल को भाग कर देंगे तो टाइल्स की संख्या निकाल आएगी तो यहाँ पर देखे अब हम फर्स का छेतफल यहाँ पर देखे इस तरीके से लिख लिए हैं, उसके बाद अब क्या करेंगे, अब जो है हम इनका मासा निकालेंगे, तो बड़ी संख्या को चोटी संख्या से भाग देंगे, यहनि कि भाग विधी से हम मासा निकालेंगे, तो यहाँ पर अब 50 बचेगा तो 125 को फिर भाग देंगे 50 से तेहां पर देखें 50 दुनना कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा अब यहां से बचा 25 अब 25 से जो है 50 को भाग देंगे तो 25 से कम 25 से कम नहीं दो बार चला जाएगा 25 दुनना 50 तो यहां पर देखें पूरा-पूरा कैंसिल हो तो यहां पर जो मासा आएगा वो कितना आएगा 25 आएगा तो जो मासा आएगा 25 आएगा अता जो टाइल है यहां पर लिख सकते हैं अता है अता है टाइल की भुजा बराबर टाइल की भुजा बराबर कितनी हो जाएगी टाइल की भुजा बराबर 25 cm हो जाएगी अब जब ट निकाल सकते हैं टाइल का छेत फल बराबर टाइल का छेत फल बराबर देखिए चूंकि कहा गया है टाइल वर्गाकार है तो यह वर्गाकार टाइल है और इसकी एक भुजा निकाल आई है तो यहाँ पर हम जो है टाइल का छेत फल निकाल लेंगे भुजा स्कॉयर से तो अभी इसको 25 उड़े 25 के रूप में ही लिखा रहने देंगे, अब देखिए हमको निकालना क्या है, टाइलों की संख्या निकाल ली है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टाइलों की संख्या बराबर, टाइलों की संख्या बराबर, तो देखिए टाइलों की संख्या निकालना है तो सबसे पहले क्या करेंगे फर्स का छेत्रफल बराबर लिखेंगे फर्स का छेत्रफल बटे क्या हो जाएगा टाइल का छेत्रफल यहनि कि एक टाइल का जो छेत्रफल होगा उससे अगर फर्स के छेत्रफल को भाग दे देंगे तो इस फर्स में कितनी टाइल लगेंगी ये निकल आएगा तो यहाँ पर नीचे लिख लेंगे टाइल का छेतरफल तो यहाँ पर देखें फर्स का छेतरफल कितना है तो फर्स का छेतरफल है 425 गुडे 300 और बटे में हो जाएगा देखे जो टाइल का चेतफल है वो कितना है 25 गुड़े 25 यहाँ पर देखे 25 गुड़े 25 हो जाएगा अब क्या करेंगे अब यहाँ पर देखे 25 से इसको काट देंगे तो यहाँ पर देखे 25 से कम 25 हो जाएगा और यहाँ पर देखे 25 से कम 25 हो गया अ जो है कितनी बार जाएगा तो यह जाएगा पचीस सते देखिए कितनी बार जाएगा देखे कितनी बार जाएगा पच्चीश देखे यहाँ पर पुना एक बार देख लिए पच्चीश एकम पच्चीश हो गए यहाँ पर बच्चा पांच तो यहाँ पर देखे जीरो उतारेंगे तो पच्चास हो जाएगा तो यहाँ पर देखे बचेगा 25, 5, 30 और 10, 40 यनि कि बचेगा 17 और 17 बचेगा और उसके बाद फिर जो है 17 के बगल में जब 5 लिखेंगे तो कितना हो जाएगा 175 हो जाएगा अब 25, 400 होता है और 25, 7, 175 होता है तो यहाँ पर देखेए 25, 7, 175 हो जाएगा यनि कि उपार अब क्या बचा 17 गुड़े 12 बचा और बटे में कुछ नहीं बचा तो यहाँ पर 17 गुड़े 12 कर लेंगे तो 17 गुड़े 12 कितना हो जाएगा तो यहाँ पर देखेए 12 सते 84, 84 का 4 हो जाएगा और 12 एककम 12 और 12 और 8 कितना हो जाएगा 12 आठ 20 हो जाएगा यानि कि 204 जो है हमारा answer आ जाएगा तो इस परकार से 204 टाइल्स जो है इस फर्स में लगेंगी तो यही हमारा जो है answer हो जाएगा तो देखिए यह question जो है थोड़ा tough है लेकिन आप लोग अच्छे से समझ लीजिए तो कुछ भी tough नहीं है एक बार पुना है इसको समझ लेते हैं देखिए एक कमरे का फर्स 300 सेंटी मीटर देखिए पुना देख लीजिए एक कमरे का फर्स 300 सेंटी मीटर गुड़े 425 सेंटी मीटर माप का है कमरे की फर्स पर वरगा का टाइल लगाने हैं एक ही नाप के कम से कम लगाये जाने वाले टाइलों की संख्या गैप कीजिए तो देखिए ये कमरे की फर्स का समझ लिए चेतरफल दिया हुआ है यानि कि लंबाई गुड़े चोड़ाई दी हुई है तो ये समझ लिजिए कि क्या दिया हुआ है चेतरफल दिया हुआ है तो यहाँ पर हमको क्या करना है टाइल्स लगवाना है इतने चेतरफल पर तो हमको क्या करना है देखिए हमको ऐसी संख्या चुनना है तो मासा देखे निकला है 25 तो यानि कि भुजा की जो टाइल है टाइल की भुजा की माप कितनी हो जाएगे 25 हो जाएगी अब टाइल का छेथफल निकाल लेंगे तो देखे टाइल वर्गा का है तो वर्ग का छेथफल होता भुजा स्कॉर तो यहाँ पर भुजा स्कॉर कर ल देख लिये हैं और जो है टाइल का छेतफल कितना हो जाएगा तो 25 गुड़े 25 हो जाएगा अब 25 से इसको सरल कर लिये हैं तो यहां पर देखे कितना आ गया है यहां पर 17 गुड़े 12 है नहीं कि सरल करने के बाद 17 गुड़े 12 हो गया है अब यहां 17 और 12 का जब गुड़ा करे साव और 110 के बीच की अभाज संख्याएं ग्याद किजे बहुत ही आसान कुश्यन है तो आप लोगों को अभाज का मतलब पता ही होगा कि ऐसी संख्याएं जो स्वयम और एक के अलावा किसी अन संख्या से न कटे उन्हें अभाज संख्याएं कहते हैं तो यहाँ पर 100 और 110 के बीच की अभाज संख्या हमको ग्याद करना है तो देखिए कौन कौन सी हो जाएंगी तो यहाँ पर देखिए answer लिख लेंगे यहाँ पर देखिए 101 जो संख्या है वो किसी से नहीं कटेगी तो यहाँ पर 105 नहीं रखेंगे क्योंकि 3 तरिक्का 9 और फिर 3,5,15 तो 105 कट जाएगा तो वो हो जाएगी भाज संख्या इसलिए 105 को नहीं रखेंगे फिर 107 किसी से नहीं कटेगी और फिर 107 के बाद फिर 109 हो जाएगी तो यह हो जाएंगी अभाज संख्या है तिर्भुज PQR की रचना कीजिए, जिसमें QR 5.5 cm, RP 0.0, देखिए, RP बराबर 4.5 cm, तथा कौन QRP बराबर 60 डिगरी हो, रचना मत कीजिए, यनि कि हमको क्या करना है, सिर्फ चित्र बनाना है, और बाकी रचना नहीं करना है, तो देखिए, इसका जो चित्र है, वो परकार की सहाथा से ही बन सकता है, यनि कि आपको ऐसे हाथ से नहीं बनाना है, ये आप लोगों को किलियर याद रखना है, ये चित्र जो है, पटरी की सहाथा से, और जो परकार है, परकार की सहाथा से, नाप का ही बनना चाहिए, अगर बगार नाप के ऐसे हास से बनाऊगे तो वो गलत माना जाएगा तो चलिए देखते हैं कि इस तिर्भुज की कैसे रचना करें यहाँ पर कहा गया है कि रचना मत कीजिए तो इसका मतलब यह है कि हमको तिर्भुज जो है बनाना है लेकिन उसकी रचना लिखना नहीं है इसलिए यहाँ पर रचना मत कीजिए लिखा हुआ है बाकि तिर्भुज की रचना तो करनी ही है यानि कि जो चित्र है वो चित्र तो बनाना ही है लेकिन यहाँ पर रचना लिखना नहीं है तो चलिए देखते हैं कि कैसे यह चित्र बने कि रचना लिखी कैसे जाती है तो यहां पर देखिए रचना लिखने के लिए तो मना किया गया है लेकिन हम आप लोगों को चित्र बना के बता रहे हैं कि कैसे यह चित्र बनेगा तो यहां पर देखिए दिया हुआ है QR सबसे पहले देखिए QR दिया हुआ है 5.5 cm तो यहां प यहां पर देखिए, 0 से खीचना जो है, शुरुवात करते हैं, यहां पर 0 से और फिर जो है, कहां तक खीचेंगे, 5.5 cm, तो यहां पर देखिए, 5 और 6 के बीच में जो है, यहां पर देखिए, एक्स्ट्रा हो गया है, इसकेल में थोड़ा अच्छे से दिखाई नहीं देता ह है, इसलिए थोड़ा इक्स्ट्रा हो गया, यहां पर इतना मिटा देते हैं, तो यहां पर देखिए, किवल जो है, 5.5 cm ही खीचना है, तो यहां पर 0 से शुरुवात करेंगे, और 5.5 यहां पर 5 और 6 के बीच में जो बड़ी वाली लाइन है, यहां तक हम खीचेंगे, तो इसका नाम रख लेंगे Q, और इसका नाम रख लेंगे R, और इसको लिख लेंगे 5.5 cm, और फिर देखिए क्या करना है, फिर RP खीचना है, 4.5 cm, तो देखिए, RP जो है, वो RP अभी यहां से देखिए, इधर कहीं होगा P, क्योंकि तिरभुज है, तो इधर कहीं P होगा, तो यहां पर जो है, हम ऐसे खीच नहीं सकते हैं, क्योंकि इधर से खीचें या इधर से खीचें या इधर से हमको कुछ किलियर नहीं है, तो इसलिए यहां पर जो है, यह रेखा खीचने के बाद हम तुरंत जो है, RP नहीं खीच सकते हैं, तो यहां पर देखिए, अब अगला दिया हुआ है 60 degree, तो ये कोण वाला काम हम पहले करेंगे, यनि कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, 60 degree का कोण बना लेंगे, तो यहाँ पर देखे 60 degree का कोण कैसे बनाते हैं, तो देखे एक ऐसे अर्ध ब्रत खीज़ देंगे, यनि कि जो ये रेखा है, इस रेखा की आधे से कम नोक रख करके और इस वाले चाप को इस तरीके से काट देंगे, और जहाँ पर इस चाप को ये काटता है, इसी जगह से, यनि कि उसी के काटान बिंदु से इस तरीके से एक रेखा इस तरीके से खीच देंगे, तो ये 60 degree का कोण बनाती हुई रेखा हो जाएगे, आप ये तो पता हो गया कि ये कौण जो है, ये कितने डिगरी का है, 60 degree का है, क्योंकि 60 degree का कोण हम बनाएं हैं, तो ये 60 degree का कोण है, लेकिन अब ये नहीं पता है कि यहाँ पर जो है, पी बिंदु कहाँ पर मिलेगा, तो इसके लिए हमको अब यहाँ पर आर पी बराबर 4.5 cm ल और उसकी माप दी हुई है, 4.5 cm, तो यहां पर देखे, परकार में हम 4.5 cm दूरी ले लेंगे, तो यहां पर देखे, 4.5 cm दूरी लेना है, तो यहां पर देखे, इस तरीके से हम 4.5 cm के दूरी ले लेंगे, और जो है, अब यहां पर हम, जो है, आर को केंद मान करके, इस पर जो है इस तरीके से चाप लगा देंगे और चाप लगाएंगे तो ये हमको बिंदु मिल जाएगा कौन सा P यानि कि इसको P नाम रख लेंगे और P से फिर Q को मिला देंगे और इस प्रकार से तिर्भुज P Q R की रचना हो जाएगी पुना एक बार ध्यान से समझ लिजे देखे सबसे पहले क्या करेंगे Q R एक रेखा 5.5 cm की सारी 5.5 cm की खीच लेंगे फिर देखे यहाँ पर क्या करेंगे कि 60 डिगरी का कौन बनाती हुई एक रेखा खीचेंगे और फिर जो है क्या करेंगे प्रकार में 4.5 cm की दूरी लेकर के और 60 डिगरी का कोंड बनाने वाली भुजा पर एक चाप लगाएंगे और ये चाप जो है 60 डिगरी का कोंड बनाने वाली भुजा को P बिंदू पर काड़ता है अब P को Q से मिलाएंगे तो इस परकार से हमारा तिर्भुज P Q R बन जाएगा देखे जो हम बोल रहे हैं यही रचना भी लिखनी है अगर रचना लिखने के लिए आ जाए तो इसी तरीके से अपने सब्दों में आपको रचना भी लिखनी है और बाकी चित्र तो आप लोगों की समझ में आ ही गया होगा तो देखे इसकी रचना अगर हमको लिखनी हो तो रचना कैसे लिखेंगे तो बिंदु आर से 60 डिग्री का कोण बनाती हुई एक रेखा खीचा और फिर प्रकार में 4.5 cm की दूरी ले करके और बिंदु आर को केंद मान करके और 60 डिग्री का कोण बनाने वाली भुजा पर एक चाप लगाया जो 60 डिग्री का कोण बनाने वाली भुजा को P बिंदु पर क बाड़ता है फिर P को Q से मिलाया तो इस प्रकार से तिर्भुज P Q R की रचना हो जाएगी इतना केवल आपको रचना में लिखना है तो इस प्रकार से ये 17 नंबर कुश्चन भी आप लोगों का हो जाएगा अब देखते हैं नेक्ट कुश्चन तो देखें नेक्ट कुश्च है और सेसफल सून है दोनों संख्यां ग्याद कीजे बहुत ही आसान कुश्चन है देखें कैसे लगेगा तो यहाँ पर देखें सबसे पहले मान लेंगे माना एक संख्या क्या है यहाँ पर देखें दो संख्याओं का अंतर 48 दिया है ना यहाँ पर मानेंगे माना पहली संख्या बराबर X है तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी दूसरी संख्या बराबर देखिए जब पहली यहां पर बराबर नहीं लगाएंगे देखिए पहली संख्या जब X मान लिए हो तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी तो देखिए दोनों का अंतर 48 दिया हुआ है तो प्रस्णा अनुसार चल दा है यहां पर करना क्या है हमको बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग देना है यहां पर देखें बड़ी संख्या है एकस प्लस अरतालिस और इसको जो है भाग देना है छोटी संख्या से तो बटे में एकस हो जाएगा फिर देखें आगे का कहा गया है छोटी यहां पर भागफल 5 का मतलब इससे भाग करने पर जो भागफल आएगा वो बराबर में लिख देंगे यह 5 के बराबर हो जाएगा और सेसफल सूनने हैं जब सेसफल सूनने हैं तो सेसफल से हमारा कोई मतलब नहीं है अब यहां पर क्या करेंगे देखें यहां पर 5 के बटे म तो 5X हो जाएगा अब देखे 5X को इधर ही रखेंगे और X को इधर पच्छांतर कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 5X-X देखे 5X को इधर ही रख रहे हैं इस X को इधर पच्छांतर कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 5-X हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखे बराबर में इधर क्या बचेगा 48 बचेगा तो यहाँ पर बराबर में 48 लिख देंगे अब 5x में से 1x घड़ जाएगा तो बचेगा 4x और बराबर में क्या हो जाएगा 48 हो जाएगा और अब x बराबर जो है क्या करेंगे यहाँ पर देखिए x के साथ में 4 जो है वो कर रहा तो इधर जाएगा तो भाग करेगा तो यहां पर 48 बटे 4 हो जाएगा अब 4 से इसको सरल कर लेंगे तो 4 एककम 4 और 4 दुनना 8 हो जाएगा यानि कि X बराबर कितना आ जाएगा 12 आ जाएगा अब देखे यहां X की value हमको पता चल गई है अब यहां से हम पहली संख्या और दूसरी संख्या आसानी से निकाल सकते हैं तो देखे पहली संख्या क्या हो जाएगी हमारी पहली संख्या बराबर तो देखे पहली संख्या X थी तो यहां पर 12 ही हो जाएगी और दूसरी संख्या देखे क्या हो जाएगी दूसरी संख्या बरावर तो देखें दूसरी संख्या थी X प्लस 48 तो यहाँ पर X की वैलू आई है 12 तो यहाँ पर 12 लिख लेंगे और फिर इसमें 48 जोड देंगे तो देखें 48 जोडेंगे तो कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा तो इस परकार से जो प्रीवियस एर का 2016 का पेपर था यह पूरा का पूरा साल्व हो चुका है यानि कि कुल 18 कुश्चन थे और सारे कुश्चन हल हो चुके हैं तो मैं उमेद करता हूँ कि यह सारे कुश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और यह चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ही प्रेस कर लें जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपके मॉबाइल पर सबसे पहले पहुँचे फिर मिलते हैं अपने नेक्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम